प्यारे बच्चों, आज हम दस्वी कक्ष्या के गनित का फर्ष्ट चैप्टर पढ़ेंगे, जिसका नाम है वास्त्विक संखें, अर्थात रियल नंबर्स। इस चैप्टर में आईए सबसे पहले हम कुछ एक परिभासा हैं, रिवाइज कर लेते हैं, जो हम पिछली कक्ष्याओं में पढ़ चुके हैं, सबसे पहले आता है प्राकर्थ संखें, जिनको नेच्रल नंबर्स भी बोलते हैं, एन से दिनोट की जाती हैं, प्राकर्थ संखे कौन सी होती हैं, जो गिन्ती वाली संखें हैं, एक, दो, तीन, चर, पाँच आदी, ये प्राकर्थ संखें कहलाती हैं, प्राकर्थ संखें के बाद, दूसरे नंबर पर है, पूर्ण संखें, यानि वोल नंबर, पूर्ण संखें, यदि हम प्राकर्थ संखें के संखें में, जीरो और मिला दें, तो, ये संखें जो है, पूर्ण संखें का संखें कहलाता है, उसके बाद, तीसरे नंबर पर आता है, पूर्ण आंक, इंटीजर्स, जेड के तो, ये संखें कहलाता है, ये पूर्ण संखें के संखें में, प्राकर्थ संखें के रिनातमक रंक और मिला दिये जाएं, तो ये जो समू है, ये पूर्ण आंकों का समू कहलाता है, अब पूर्ण आंकों में देखिए, जो पूर्ण आंक, जीरो से बड़े होते हैं, उन पूर्ण आंकों को हम धनातमक पूर्ण आंक कहते हैं, है अझे पोजिटिव इंटीजर्स और जो पुरौनाख zero से चोटे होते हैं उनको हम thumb करते हैं तो इननेगटिव इंटीजर्स जीरो नत तो ठनात्म कहा है और नहींsplिअ अब पुर्णांकों के बाद आता है परिमे संखें यानि रेशनल नंबर्स जो संखें पी बाई क्यों की रूप में लिखी जासके और जहां क्यों इस नोट इकुल टू जीरो हो वे संखें परिमे संखें कहलाती हैं उद्हारन के लिए जैसे तीन वटे चार हैं शाथ वटे पांच हैं ये संखें परिमे संखें हैं क्योंकि इसको देखिए हमने पी बाई क्यों या पी तीन है और क्यों चार है साथ वटे 5 भी प्रिमेसंग क्या है साथ पी विए पांच क्योग नहीं यहां पर हर 0 भी नहीं है तो यह प्रिमेसंग हैं इसी प्रकार अगर हम कोई भी पुरणाग उठा लें जैसे 4 है च्यार को आप 4 भाई 1 कह सकते हैं तो यह भी हमने PYQ के रूप में लिख दिया और यहाँ पर Q is not equal to 0 है तो इसका मतलब 4 भी एक प्रमे संख्या है माइनस 3 को भी आप लिख सकते हो माइनस 3 भाई एक यहने PYQ के रूप में यह भी लिखी गई है माइनस 3 भी एक प्रमे संख्या है तो यहाँ से अगर हम देखें तो जितने भी पूर्णांख है वो प्रमे संख्या है जितनी पूर्णांख है वो पूर्णांख है वो पूर्णांख है जितने प्राकर्थ संख्या है वो पूर्णांख्याओं का ही एक भाग है आग गयाता है ऐप्रमे संखें किसे किते हैं इरेशनल नमर वो संखें जो PYQ के रूप में ना लिखी जासके ऐसी संखें ऐप्रमे संखें कहलाती है जैसे वरग मुल दो, वरग मुल तीन, पाई, एक्स्ट्रा ये सारी ऐप्रमे संखें हैं अब देखिए अगर हम बाई सोटे साथ की बात करें तो ये एक प्रमे संखें कहा है जबकि पाई एक ऐप्रमे संखें कहा है नहीं होता जबकि इसका इलग बगमान है, पाई को अग्जैक्टली पी बाई क्यू की रूप में लिख नहीं सकते हैं इसलिए पाई ये के ऐप्रमे संखें अब आता है कि वास्तविक संखें क्या होती है जो वास्तव में हमारे चैप्टर का नाम है अब जो हमने प्रिमे संखें पड़ी है और आप्रमे संखें पड़ी है प्रिमे तथा आप्रमे संखें का समू वास्तविक संखें का समू कहलाता है प्रमे और ए प्रमे संख्याओं का समूँ वास्त्विक संख्याओं कहलाता है अब आगे आता है यूकलेड विवाजन प्रमेईका यूकलेड विवाजन प्रमेईका का समझने से पहले हम ये जानते हैं कि प्रमेईका सब्दकार्द क्या होता है प्रमेइका एक सिद्ध किया हुआ कथन होता है जो अन्य कथनों को सिद्ध करने के लिए परियोग किया जाता है युकलिट विभाजन प्रमेइका को समझने के लिए हम बिल्कुल सिंपल सा एक उधारन लेते हैं पहले कि मान लेजी हमारे पास कोई दो धनात्मक पुर्णाग है जिसे 21 और 5 यहां हम देख रहे हैं कि 21 जो है 5 से बड़ा है यदि हम 21 को 5 से भाग दें तो 5 जोके 20 से एक बच जाता है तो हम 21 को क्या लिख सकते हैं 21 को लिख सकते हैं 5 गुणा 4 पलस में 6 अब हमें पता है कि 6 कभी भी 0 से छोटा नहीं होता यह जीरो हमेशा ही से रहेगी और से हमेशा ही भाजक से छोटा होता है तो ठीक इसी तरह से हम इस रिजल्ट को थोड़ा जनरलाइज कर रहे हैं कि मान लेजिए हमारे पास A और B दो धनात्मक पुरणाग है 21 और पांस की जगह पर मैंने A और B कोई भी दो धनात्मक पुरणाग ले लिए मैंने मार लिया कि A जो हब B से बड़ा है यदि मैं A को B से भाग दूँ तो हमारे पास दो एद वित्तिय पुरण संक्य हैं क्यों और R प्राफ्त होगी जिसको हम लिख सकते हैं कि A बराबर जैसे 21 को लिखा हमने 5 गुणा 4 प्लस एक तो ठीक उसी तरह से A को B गुणा क्यों प्लस आर जहां पर से समय सही 0 से बड़ाया 0 के बराबर होगा लेकिन पाजक B से छोटा होगा अब देखिए हमें यहां से एक यह कथन प्राप्त हुआ है कि A बराबर B क्यों प्लस आर जहां 0 is less than or equal to R which is less than B तो यह जो कथन है यह और कुछ नहीं है यह उकलीड विवाजन प्रमेग का ही है तो हम युकलीड विवाजन प्रमेगा को इस प्रकार प्रिभासित कर सकते हैं कि दो धनात्मक पुर्णांग A और B दिये रहने पर ऐसी एद्वित्य पुर्ण संखें Q और R विद्दे मान हैं कि A बराबर B Q प्लस R such that 0 is less than or equal to R which is less than B अब हम आगे पढ़ते हैं युकलीड विवाजन अल्गोरिथम अब देखें सबसे पहले हम युकलीड विवाजन अल्गोरिथम से पहले हम अल्गोरिथम समदगार्थ समझते हैं कि अल्गोरिथम जो है किसी भी समस्या को हल करने के लिए अपनाई गई विद्दी के steps जो है विभिन जो चरण है उनकी स्रंकला को हम अल्गोरिथम कहते हैं अब युकलीड विवाजन अल्गोरिथम वास्तव में दो दनात्मक पुर्णांकों का हम एक्षिअप निकालने के लिए हम एक विद्दी का परियोग करते हैं उस विद्दी के जो तरण है वही यूकलिड विभाजन अल्गोरिथम और इस अल्गोरिथम में हम यूकलिड विभाजन परमेइका का पर्योग करेंगे यानि इस तरह से भाग विदी दोवारा हम हैचियफ ग्याद करेंगे यदि यूकलेट विभाजन अल्गोरिथम को एक समानले रूप से समझें तो मान लेजिए कि हमारे पास C और D कोई दो धनात्मक पुर्णांग है मान लेते हैं कि C D से बड़ा है जब हम C को D से भाग करते हैं तो हमें दो एद्वितिये पूर्ण संखें Q और R प्राप्त होगी तो यहाँ पर हम C को लिख सकते हैं C बराबर D को प्लस R यह यूकलेट विभाजन अल्गोरिथम का फर्स्ट स्टेप है कि हम यहाँ पर C को C और D पर यूकलेट विभाजन प्रमी का लगाएंगी अब इसका रिमेंडर चेक करेंगे यदि रिमेंडर 0 आता है तो D जो है यानि भाजक जो है इस स्टेज पर और C और D का HCF होगा लेकिन अगर R इस इकॉल टू जीरो नहीं है तो हम फिर से यूकलेट विभाजन प्रमी का R और D के लिए अपलाई करतेंगे फिर उसी तरह से हम दूसरा बागफल और से इस फल ग्यात करेंगे फिर इस स्टेज पर remainder चेक करेंगे अगर यहां पर से इस फल जीरो आ जाता है तो इस समय जो इस स्टेज पर जो भाजक है वो है C और D का HCF होगा लेकिन अगर यहां पर भी से इस फल जीरो नहीं आता तो फिर इसी प्रोसेस को हम आगेता किसी तरह से रिपीट करते रहेंगे और यह प्रोसेस उस समय जा करके रुकेगा जब से इस फल जीरो आएगा और उस स्टेज पर उस स्टेज पर उस स्टेथी में जो भाजक होगा वही C और D का HCF होगा यही युकलिड विभाजन अलगोरिथम वैसे तो युकलिड विभाजन अलगोरिथम का परियोग भाजक जीरो को छोड़ करके हम सभी पुरणांकों के लिए लगा सकते हैं लेकिन फिलहाल रहाल हम जिर्फ दनात्मक पुरणांकों की बात करेंगे क्योंकि दनात्मक पुरणांकों के लिए यूकलिड विवाजन अल्गोरिथम का परियोग हमारे से लेवस से भी बाहर है दस्वी कक्स अगिसकोप से भी बाहर है इसलिए हम यूकलिड विवाजन अल्गोरिथम का परियोग यहां पर सिरफ धनात्मक पुलनांकों के लिए ही करेंगे आगे उधारन एक 4052 और 12,506 का HCF Euclid विफाजन अल्गोरिथम का परियोग करके ज्याद कीजिए तो यहां पर हमें दो संखेंदे रखी है 4052 और 12,576 तो यहां पर हम देखते हैं कि 12,576 बड़ा है 4052 इसलिए हम 12,576 को 4,000 बाउन से विफाजित करते हैं भाग देते हैं तो भाग देने पर तीन दूनी माइनस करेंगे तो 0,24 अब देखिए इस स्टेज पर हमने चेक किया कि यहां पर रिमेंडर भी 0 नहीं आया है तो यूकलिट भी भाजन अलगोरिथम से यहां पर हम फियर करते जाते हैं अलगोरिथम के पहले स्टेप में हम यहां रिमेंडर अप्टेन करते हैं तो 12,576 ब्राबर 4,052 गुणा 3 पलस 420 यहां पर आर ब्राबर 0 नहीं है 0 नहीं है तो अब यूकलिट भी भाजन पर मेंगा 4,052 और 420 के लिए लगेगी चार दाए चालेशन नो पर जाए गई 9,00 फिर माइनस करेंगे तो 2 अब देखिए इस स्टेज में भी रिमेंडर 0 नहीं है तो हम लिखेंगे चार हजार बाउन ब्राबर 420 गुणा में नो पलस 221 रिमेंडर इस अगें नोट इकुल्टो जीरो युकलेड विभाजन पर मेंगा फिर से रिपीट होगी 420 और दो स्टेज मेंडर के लिए अब 420 ब्राबर 200 गुणा 1 पलस 168 रिमेंडर फिर 0 के ब्राबर नहीं है तो एक बार फिर से रिपीट कर दिजी इसको अब कि अब कि अब कि फिर रिमेंडर जीरो नहीं आया है इस प्रोसेस को तब तक कंटिन्यू रखना है जब तक सेस फल जीरो ना आजिए एक सब्सक्राइब तार इस ब्राफर एक सब्सक्राइब तो इस गुना एक पलस में जोब्स जोब्स अब पर रिपीट करें च्यार और च्यार्ट के लिए इस टेज़ पर देंगे च्यार्चे के 24 शेसफल जीरो आ जाता है शेसफल जीरो आते है यह पर करिया रुक जाएगी यह पर और इस स्टेज़ पर जो भाजक है यानि च्यार्च वह 4,082 और 12,506 का हाओ ओँ होगा तो से टोभीष ब्रबाबर हम लिखें गीजार गुना च्यार्चे अफession जीरो होग रीज़े रिमेंडर के वह गया जीरो हो गया तो मरेखें यह इसलिए यह प्रक्रियस माप्त हो जाती है जो कि इस तीति में भाजक च्यार है इसलिए च्यार हजार पावन बार हजार पामसो चेत्र का अच्छिएफ होगा